नमस्कार, मैं अनुष्का, धराधर 30 खबरों में आपका स्वागत है। तो चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की खबरों को। पंजाब के पठानकोट समेत कई उत्तर भारतीय राज्यों में शुक्रवार को आसमान में रहस्यमयी रोशनी देखी गई, जिससे स्थानीय लोग भौचक्के रह गए। स्थानीय लोगों का कहना है कि ये रहस्यमयी रोशनी शाम 6:50 के करीब 5 मिनट तक देखी गई। इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हालांकि रक्षा सूत्रों ने पुष्टि करते हुए बताया कि यह एक सैटेलाइट है। चक्रवाती तूफान जवाद देश के पूर्वी हिस्से में बड़े पैमाने पर मौसम में बदलाव की वजह बनने वाला है। बंगाल की खाड़ी से उठा ये तूफान पश्चिम बंगाल में काफी तो झारखंड में भी अच्छा असर दिखाते हुए बिहार तक अपना प्रभाव छोड़ेगा। पटना के मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार बिहार में चक्रवाती तूफान जवाद का आंशिक असर दिखेगा। आंकड़ों के अनुसार देश में टीकाकरण को पहले जैसी रफ्तार नहीं मिल पा रही है। सरकार ने हर घर दस्तक अभियान भी शुरू किया, लेकिन 24 दिन तक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, निरीक्षण, दिशा निर्देश और कई बैठकें होने के बाद भी केवल 11% लोगों को दूसरी खुराक देने में कामयाबी हासिल हुई है। इसी के चलते अब सरकार को हर घर दस्तक अभियान एक महीने और आगे बढ़ाते हुए 31 दिसंबर तक करना पड़ा है। बिहार में जल्द ही एक नया राष्ट्रीय राजमार्ग होगा। यह राष्ट्रीय राजमार्ग राजधानी पटना में एम्स के निकट से बनेगा, जो बेतिया तक जाएगा। पटना से बेतिया तक नए हाईवे का नंबर NH 139W होगा। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय भारत सरकार ने इस राजमार्ग के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। नया नेशनल हाईवे पटना से बेतिया, बया, बाकरपुर, मानिकपुर, साहिबगंज, केसरिया, अरेराज से होकर गुजरेगा। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे के बावजूद भारतीय क्रिकेट टीम की दक्षिण अफ्रीका का दौरा करेगी, जहां पर भारत को 17 दिसंबर से 3 टेस्ट, 3 वनडे और 4 T20 international मैचों की सीरीज खेलनी है। टीम इंडिया को 9 दिसंबर को जोहान्सबर्ग के लिए रवाना होना है। BCCI का कहना है कि क्रिकेट साउथ अफ्रीका द्वारा बनाया गया बायो बबल खिलाड़ियों के लिए पूरी तरह से सुरक्षित है। पटना समेत राज्य के 8 जिलों में 102 बालू घाटों की नीलामी पूरी हो गई है और हफ्ते भर में खनन आरंभ करने की तैयारी है। सफल नीलामी करने वाले बालू घाटों में पटना, भोजपुर, सारण, औरंगाबाद, रोहतास, गया, जमुई और लखीसराय जिले हैं। बिहार खनिज विकास निगम ने कारोबारियों को अग्रिम राशि जमा करने के लिए 4 दिन का समय दिया है। यूपी सरकार ने गांव में बिजली को लेकर बड़ा फैसला किया है। राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि इसी माह से प्रदेश सरकार हर गांव और शहर को 24 घंटे बिजली आपूर्ति करेगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश में बिजली आपूर्ति में व्यापक सुधार हुआ है और अब से गांव को 24 घंटे बिजली मिलेगी, जबकि पहले गांव में 16 से 18 घंटे बिजली की आपूर्ति की जा रही थी। बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र में नई परंपरा शुरू करते हुए समापन के दौरान राष्ट्रगीत गाया गया, लेकिन इसको लेकर बिहार विधानसभा में बवाल हो गया। दरअसल असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM के विधायकों ने राष्ट्रगीत नहीं गाया। साथ ही AIMIM के विधायक अख्तरुल ईमान ने कहा कि बिहार विधानसभा के स्पीकर जबरदस्ती ये परंपरा थोप रहे हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बीते दिन ऐलान किया है कि राज्य में सिपाही भर्ती में पहले शारीरिक और बाद में लिखित परीक्षा होगी। इसके लिए सरकार नियमावली में बदलाव कर रही है। साथ ही कहा कि पूर्व की सरकारों ने पुलिस की छोटी सी नौकरी के लिए लिखित परीक्षा अनिवार्य कर दी थी, लेकिन अब सरकार ने नियम बदल दिया है, जिसमें नौकरी करने की शारीरिक क्षमता होगी, उसकी क्षमता को देखकर पुलिस की नौकरी दी जाएगी। बिहार में एक तरफ बालू की किल्लत की खबरें आ रही हैं तो दूसरी तरफ सारण मकेर पुलिस ने अवैध बालू परिवहन पर कार्रवाई करते हुए 4 ट्रक को जब्त किया है। साथ ही इस दौरान पुलिस 3 ट्रक ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर चुकी है। वहीं एक ड्राइवर पुलिस को चकमा देकर फरार हो गया। इसके बाद पुलिस तीनों ही आरोपियों को जेल भेजती है। वहीं चौथे की तलाश की जा रही है। उत्तर प्रदेश में जीका वायरस के संक्रमण को देखते हुए झारखंड में भी सतर्कता बरती जा रही है। डेंगू और चिकनगुनिया की नेगेटिव जांच रिपोर्ट को जीका की आशंका मानकर जांच कराई जा रही है। आईसीएमआर के निर्देश पर सैंपल को जांच के लिए एनआईवी पुणे भेजा गया है। हालांकि एनआईवी पुणे से इसकी रिपोर्ट अभी नहीं आई है। इसके बावजूद जीका संक्रमण को लेकर स्वास्थ्य विभाग सतर्क है। सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की ओर से अप्रेंटिस के 539 पदों पर भर्तियां निकाली गई है। इन पदों के लिए आवेदन की लास्ट डेट में सिर्फ एक दिन का समय बचा है और ऐसे में आधिकारिक वेबसाइट centralcoalfields.in के जरिए इन पदों के लिए 5 दिसंबर 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए उम्मीदवार का 10वीं पास होना अनिवार्य है। चक्रवाती तूफान जवाद के कारण झारखंड के 14 जिलों में बारिश का अलर्ट है। आज और कल इसके चलते झारखंड के दक्षिणी, उत्तर पूर्वी, मध्य भाग और इसके समीप के इलाकों में हल्के दर्जे की बारिश के आसार हैं। इस दौरान कुछ स्थानों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से सतही स्तर पर हवा का बहाव हो सकता है। तो वहीं आज से 2 दिनों तक बारिश बरसने की संभावना है। झारखंड सरकार में 15 दिसंबर से राज्य में धान की खरीद शुरू करेगी। धान देने वाले किसानों को 50% राशि का भुगतान तुरंत कर दिया जाएगा, जबकि शेष राशि 3 महीने के अंदर देने की कोशिश होगी। इसकी जानकारी राज्य के खाद्य आपूर्ति और वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने दी। यूजीसी ने चक्रवात जवाद के प्रभावों के कारण राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यूजीसी नेट और भारतीय विदेश व्यापार संस्थान आईआईएफटी की रविवार को होने वाली प्रवेश परीक्षा ओडिशा, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल के कुछ केंद्रों पर स्थगित कर दी है। इसके अलावा रेलवे ने भी यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए और किसी भी अप्रिय घटना से बचने के लिए 122 ट्रेनों को रद्द कर दिया है। दामोदर घाटी निगम डीवीसी के बाद अब नेशनल थर्मल पावर स्टेशन ने भी झारखंड सरकार को बिजली आपूर्ति में कटौती का नोटिस दिया है। एनटीपीसी का 122 करोड़ का भुगतान बकाया है। इसे लेकर दिए गए नोटिस में कहा गया है कि यदि भुगतान नहीं किया गया तो बिजली आपूर्ति में कटौती कर दी जाएगी। आपको बता दें कि झारखंड को एनटीपीसी प्रतिदिन 800 मेगावाट बिजली आपूर्ति करता है। आईआईटी खड़गपुर के पूर्व छात्रों ने ऐसी तकनीक विकसित की है जो वाहनों के मेंटेनेंस के लिए पहले ही आगाह कर देगा। उन्होंने इसे स्टार्टअप का रूप दिया है। इस तकनीक को खनन उद्योग में ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए खासतौर पर विकसित किया गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित इस सेंसर की मदद से खदानों में वाहन दुर्घटना की रोकथाम में मदद मिल सकेगी।
झारखंड के शहरों में सिगरेट, जर्दा, पान मसाला, तंबाकू खैनी अथवा किसी भी प्रकार के तंबाकू उत्पाद बेचने के लिए लाइसेंस लेना होगा। जिन दुकानों में तंबाकू वाले उत्पाद बेचे जाएंगे वहां पे टॉफी, कैंडी, बिस्किट, चाय, कोल्ड ड्रिंक्स या फिर किसी प्रकार के खाद्य पेय पदार्थ की बिक्री नहीं की जा सकेगी। नए नियमों पर सीएम हेमंत सोरेन की मंजूरी के बाद झारखंड के नगर विकास सचिव ने इससे जुड़ा आदेश जारी कर दिया है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने उत्तर प्रदेश के अमेठी में 5 लाख से अधिक AK-203 assault rifle के विनिर्माण की योजना को मंजूरी दे दी है। न्यूज एजेंसी PTI ने रक्षा मंत्रालय के सूत्रों से हवाले से यह जानकारी दी है। सूत्रों ने कहा है कि उत्तर प्रदेश भारत का रक्षा विनिर्माण केंद्र बनने के मार्ग पर है। यह प्रयास रूस के साथ साझेदारी में किया जाएगा। अगले साल 2022 में 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसे लेकर मोदी सरकार किसानों को नाराज नहीं करना चाहती है। अब एक बार फिर पीएम किसान सम्मान निधि से जुड़े किसानों के लिए सरकार धन का पिटारा खोलने जा रही है। अगर आप पीएम किसान सम्मान निधि से जुड़े हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत मायने रखती है। सरकार ने अब तक करीब 12 करोड़ किसानों को 1.58 लाख करोड़ रुपए भेज चुकी है। देश का विदेशी मुद्रा भंडार 26 नवंबर को समाप्त सप्ताह में 2.713 अरब डॉलर घटकर 637.687 अरब डॉलर रह गया है। रिजर्व बैंक की ओर से जारी आंकड़े के मुताबिक इससे पिछले सप्ताह में विदेशी मुद्रा भंडार 28.9 करोड़ डॉलर बढ़कर 640.401 अरब डॉलर हो गया था। केंद्रीय पावर मंत्री RK Singh ने पूर्वोत्तर को पावर का तोहफा दिया है। उन्होंने बताया कि पिछले 3-4 वर्षों में पूर्वोत्तर क्षेत्र में बिजली व्यवस्था का जबरदस्त विकास हुआ है और इस क्षेत्र के लगभग सभी राज्यों ने अपने बिजली प्रबंधन में सुधार किया है। RK Singh ने पूर्वोत्तर राज्यों के बिजली मंत्रियों और अधिकारियों के साथ गुवाहाटी में एक बैठक में बिजली प्रबंधन की समीक्षा की थी। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी का हाल ही में हुआ एक इंटरव्यू जो जमकर वायरल हो रहा है। अपने इस वायरल इंटरव्यू में उन्होंने कई सारे किस्से साझा किए जिसे सुनकर जनता को हैरानी हुई है। दरअसल उन्होंने बताया कि एक बार हुआ यूं कि बॉलीवुड सुपरस्टार जैकी श्रॉफ खुद पुल बनाने की रिक्वेस्ट लेकर उनके पास पहुंच गए थे। हालांकि इस समय उन्होंने अपने मंत्रालय के कामों में काफी हद तक सुधार किए हैं, जिसकी चर्चाएं भी जोरों पर हैं। गूगल ने स्कॉलरशिप का ऐलान किया है। इसके तहत महिलाओं को टेक्निकल फील्ड में करियर बनाने का मौका मिल रहा है। इसके साथ ही महिलाओं को गूगल के माध्यम से $1000 यानी कि 74,000 रुपए की स्कॉलरशिप भी दी जा रही है। बता दें कि ये स्कीम केवल उन महिला स्टूडेंट्स के लिए है जो कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजी से संबंधित ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रही है। कंगना रनौत आज वृंदावन के ठाकुर बांके बिहारी मंदिर पहुंची। इस दौरान वहां पहुंचे पत्रकारों ने कंगना से पूछा कि वो चुनाव में किस पार्टी को सपोर्ट करेंगी, तो जवाब में कंगना ने कहा कि जो राष्ट्रवादी है मैं उसके लिए चुनाव प्रचार करूंगी, मैं किसी पार्टी से संबंध नहीं रखती और प्रचार में भी उसी पार्टी का सपोर्ट करूंगी जो राष्ट्रवादी है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देहरादून में 18,000 करोड़ रुपए की लागत से 18 विकास परियोजनाओं का लोकार्पण एवं शिलान्यास किया। इन परियोजनाओं में दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा भी शामिल है। इस दौरान वे विपक्षियों पर भी हमलावर दिखे। उत्तर प्रदेश की सियासत को गरमाने के लिए राहुल गांधी कल अपने पुरखों के शहर प्रयागराज आ रहे हैं। राहुल गांधी रविवार सुबह 11 बजे चार्टर्ड प्लेन से प्रयागराज पहुंचेंगे। उनका नेहरू गांधी परिवार के पैतृक आवास स्वराज भवन में रुकने का कार्यक्रम है। इसके बाद वह स्वराज भवन में ही रात्रि विश्राम करेंगे। आपको बता दें कि राहुल गांधी को यहाँ एक निजी समारोह में शामिल होना है। बिग बॉस 15 वीकेंड का वार एपिसोड में एक बार फिर सलमान खान कंटेस्टेंट करण कुंद्रा की क्लास लगाते हुए दिखाई देंगे। प्रतीक सहजपाल से लड़ाई के मामले पर सलमान करण कुंद्रा की जमकर क्लास लगाएंगे। बिग बॉस 15 के लेटेस्ट एपिसोड में जमकर बवाल देखने को मिलने वाला है। देश में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट का तीसरा मामला सामने आया है। गुजरात के स्वास्थ्य विभाग ने शनिवार को बताया कि राज्य में ओमिक्रॉन का पहला मामला जामनगर में सामने आया। इसमें जिम्बाब्वे से आया एक व्यक्ति ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित था। विस्तृत जांच के लिए उसके नमूने को पुणे भेजा गया है। किसान आंदोलन से बड़ी खबर आ रही है। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक में सरकार से एमएसपी से बात करने के लिए कमेटी ने 5 नाम फाइनल कर दिए हैं। ये सभी मिलकर सरकार से एमएसपी पर बात करेंगे। इस कमेटी में राकेश टिकैत, बलबीर राजेवाल, गुरनाम सिंह चढ़ूनी, शिव कुमार कक्का और जोगेंद्र सिंह उग्राहा होंगे। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से जिन लोगों ने हमें कमेंट करके दिया था उनके नाम है गुलशन कुमार, कृष्णा दुबे, जितेंद्र ठाकुर, दीपलाल सर, सिंटू कुमार, मुकेश कुमार, बबलू कुमार, राहुल कुमार, पिंटू कुमार, मोहम्मद नौशाद, कासिफ रजा, मोहम्मद अजमेर, राजकुमार। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसके अलावा समय के अभाव के कारण हम बाकी यूजर्स का नाम नहीं ले पाए। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार भारत में नए वेरिएंट को लेकर क्या क्या सख्ती बरतनी चाहिए। आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और देश दुनिया की खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहे Bihari news.